नमस्कार, सभी का पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। और ये आज मैं बात कर रहा हूँ Rpsc द्वारा आयोजित किया जाने वाला असिस्टेंट प्रोफेसर जो सब्जेक्ट Geography का पेपर फर्स्ट पर डिस्कस कर रहा हूँ, जिसमें 150 क्वेश्चन थे और 75 मार्क्स का था। सबसे पहला क्वेश्चन है, जलवायु और मौसम संबंधी परिवर्तन होते हैं, तो हमारा ये है क्षोभ मंडल। सेकंड है, जो कारक सूर्यताप को प्रभावित नहीं करते हैं। देखिए, इंसुलेशन को जो प्रभावित नहीं करता है, आपका रोटेशन घूर्णन करता है, परिक्रमण करता है, सूर्य किरणों का नतिकोण करता है, इसका आंसर होगा प्रचलित पवनें, प्रीवेलिंग विंड, क्योंकि प्रीवेलिंग विंड है वो तापमान को प्रभावित करती है, ना कि सूर्य ताप को। नेक्स्ट है, वह गैस जिसका निचले वायुमंडल में शुष्क वायु भार में तीसरा सर्वाधिक भाग होता है, सबसे ज़्यादा आपका नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन, थर्ड नंबर पर आर्गन। वायुमंडल की परतें जो एपल्टन परत के नाम से जानी जाती है और वो है F one F two. Next है, वायु अपवाह से अभिप्राय है ठंडे स्थान से गर्म स्थान की ओर वायु क्षैतिज गति। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हंड्रेड सेंटीग्रेड तापमान फ़ारेनहाइट मापक पर कितने डिग्री के समतुल्य होता है? तो 212 डिग्री। वार्षिक ताप परिसर की गणना की जाती है तो एक वर्ष में जो सबसे गर्म और ठंडे महीने का औसत तापमान का अंतर होता है उसके आधार पर की जाती है। नेक्स्ट है, चक्रवात प्रति चक्रवात में पवनों की दिशा के प्रारूप के संबंध में असत्य कथन बताना है, तो इसमें है ऑप्शन बी, उत्तरी गोलार्ध में चक्रवात में पवनों की दिशा घड़ी की सुई की दिशा के अनुरूप होती है, जबकि सही क्या है कि उत्तरी गोलार्ध में पवनों की जो दिशा है घड़ी की सुई के विपरीत होती है, अर्थात एंटी क्लॉकवाइज होती है। नेक्स्ट है, उपोष्ण उच्च दाब पेटियों के संदर्भ में निम्न से एक असत्य कथन था छांटिए। तो उपोष्ण जो कटिबंधी है उच्च दाब की पेटी है थर्टी से थर्टी फाइव डिग्री, इसमें तापमान महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ये जो गलत है। और यहाँ पर क्या है आपका, ये गति संबंधी पेटी है। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्न से पवनों से कौन सी सहारा मरुस्थल से संबंधित है? तो ये आपकी हबूब है। निम्न से कौन सी एड्रियाटिक तट की ठंडी तेज पवन है? तो ये आपकी बोरा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न से कौन से मेघ निचले मेघ हैं? तो स्त्री कपासी मेघ हैं। निरपेक्ष आर्द्रता को प्रतिशत में व्यक्त करने की इकाई है वो है ग्राम प्रति घन मीटर। नेक्स्ट है, बहिरू बहिउष्ण कटिबंधी चक्रवात में ठंडे वाताग्र सहारे बनने वाले मेघ होते हैं। Cloud develop along cold front in the extra tropical cyclones, तो ये होते हैं आपके वर्षा स्त्री मेघ।
सॉरी ये है कपासी बरसी मेघ। नेक्स्ट है, निम्न से कौन सी हरित है नहीं है तो ऑक्सीजन। फिफ्टीन में है कोकोस कटक है हिंद महासागर में। बृहत्तम महाद्वीपीय मगन तट है ये साइबेरिया में है, जो कि आर्कटिक सागर में सबसे बड़ी मगन तट पेटी है। नेक्स्ट है अंध महासागर का सबसे गहरा गर्त तो पीरोटेर का गर्त है। विश्व में सर्वोच्च ज्वार है फंडी की खाड़ी में आता है। सामान्यतः दीर्घ ज्वार और लघु ज्वार के मध्य जो अंतराल है वो सात दिन का होता है, क्योंकि दीर्घ ज्वार जो आता है अमावस्या और पूर्णिमा को आता है और लघु ज्वार है सप्तमी अष्टमी को दिन आता है, तो इसलिए सात दिन का। निम्न से कौन सी ठंडी धारा नहीं है? बेंगुला ठंडी धारा है, हम्बोल्ट ठंडी धारा है, फाकलैंड ठंडी धारा है, तो ब्राजील ठंडी धारा नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, महासागरीय धारा जो उत्तरी अंध महासागर धाराओं की चक्र गति का भाग नहीं है, जो गायर का भाग नहीं है, इस तरह से इसमें कौन सा नहीं है? लेब्राडोर का नहीं। मध्य अटलांटिक तट का वह भाग जो विषुवत रेखा के उत्तर में स्थित है तो डॉल्फिन बाहर है। निम्न से वह एक पूर्वी अंध महासागर की बेसिन नहीं है तो वो Labrador basin. Question number twenty five, hypsometric curve के द्वारा क्या क्या दर्शाया जाता है? तो इसमें महासागरीय मदन मग्न तट को दिखाया जाता है, मग्न ढाल को, गहरे सागरीय मैदान को, लेकिन सागरीय जल लवणता को नहीं दिखाया जाता है। ये आपका कट हो जाएगा तो ए बी सी। एल्बाट्रॉस पठार प्रशांत महासागर में स्थित है, इनको सुमेलित करना है। लेब्राडोर उत्तरी अटलांटिक में, ब्राजील है वो दक्षिणी अटलांटिक में, किरोसी भी उत्तरी प्रशांत में, अगुलास दक्षिणी हिंद में, अर्थात फोर वन टू थर्ड। निम्न से है प्रशांत महासागर के गर्त हैं। प्यूर्टो रिको ये पता होगा ये किसमें है, अट, आपका अटलांटिक महासागर में, तो क्यूराइल है, कर्माडेक है, टोंगा है, अर्थात ए सी डी सेकंड आंसर होगा इसका। नेक्स्ट है सिल्का में ऊज कौन सा है? तो सिल्का में ऊज है वो आपका, देखिए ये आपके चूना पत्थर से बनती हैं, गट्टा आपका ग्लोबुजिना और टेरोपाइड, तो डाइटम और रेडियोलेरियन बी डी, ये आंसर आपका राइट होगा। नेक्स्ट है किसी गहरे लेगून द्वारा मुख्य भूमि अथवा अंतर्देशीय तट से अलग थलग की गई शैल भित्ति क्या कहलाती है? तो वो बैरियर रीफ है, रूद का प्रवाल भित्ति है। खाद्य श्रृंखला में पोषण स्तर फोर में निम्न से कौन आता है? तो वो तृतीय उपभोक्ता होते हैं। नाइट्रोसोनोमस बैक्टीरिया परिवर्तन करता है अमोनिया को नाइट्रेट में।
नेक्स्ट है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों को जाना जाता है, तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। मानसूनी वनों को उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन के नाम से जानते हैं। निम्न से कौन सा प्राथमिक वायु प्रदूषक नहीं है? देखिए sulphur dioxide, carbon monoxide, sulphur trioxide, ये आपके प्राथमिक वायु प्रदूषक हैं, लेकिन पारा नहीं है। नेक्स्ट है वैश्विक तापमान वृद्धि संबंधित क्योटो संधि कब हुई? तो 1997 में हुई। नेक्स्ट है भारत यूएनएफसीसी के साथ कब जुड़ा? तो जब प्रथम पृथ्वी सम्मेलन हुआ उसी समय यूएनएफसीसी का गठन हुआ, तो उन्नीस सौ बानवे में भारत इससे जुड़ गया था। फिर है ओजोन परत के क्षरण के प्रति चिंताओं को संबंध में तैयार मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का प्रतिफल है। देखिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1987 में हुआ, उससे पहले एक सम्मेलन हुआ इसको करने के लिए, और वो था वियना सम्मेलन, अर्थात इसका सही आंसर होगा वियना सम्मेलन। भारत में पहली बार जल अधिनियम कब लागू हुआ? तो 1974। नेक्स्ट है भूमध्य रेखा से उष्ण ध्रुव की ओर यात्रा करते समय वनस्पति के प्रकारों का सही क्रम क्या होगा? तो भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में उष्णकटिबंधीय वर्षावन होते हैं, फिर मरुस्थलीय, फिर टुंड्रा आपकी, तो बी ऑप्शन आपका सही होगा। निम्न से किस पारिस्थितिक तंत्र को बड़े शिकारी भूमि के नाम से जाना जाता है? The land of big games, ये है सवाना। क्वेश्चन नंबर 42, निम्न से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो प्रेरी कनाडा ठीक है, पंपाज अर्जेंटीना और आपका डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में, लानोज नहीं है, ये आपका ठीक नहीं है, ये वेनेजुला में है। फिर है किसी दिए गए पारिस्थितिक तंत्र में निवासियों को पोषित हो सकने वाली अधिकतम संभाव्य संख्या कहलाती है, तो वहन क्षमता, कैरिंग कैपेसिटी कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 44, निम्नलिखित जलवायु कारकों में से जिसका स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र पर सबसे कम प्रभाव पड़ता है? देखिए तापमान परिवर्तन का प्रभाव पड़ता है, सूर्य प्रकाश की स्थिति का प्रभाव पड़ता है, जल की उपलब्धता का प्रभाव पड़ता है, लेकिन इसका सबसे कम प्रभाव है वो आपका पवन का होगा। मिलानकोविच चक्र मुख्य रूप से प्रभावित करता है, तो ये जलवायु परिवर्तन को करता है। नेक्स्ट है लियोपोल्ड मैट्रिक्स, ये पर्यावरण प्रभाव मूल्यांकन से संबंध है, संबंधित है, एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट। स्वस्थानीय संग आपके संरक्षण के अंतर्गत कौन शामिल नहीं होता है? जो खुद के स्थान पर होता है, ये आपका होता है राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य होता है, बायोस्फीयर रिजर्व होता है, लेकिन बॉटेनिकल जो गार्डन है, वानस्पतिक उद्यान है, वो इसके अंतर्गत शामिल नहीं होते हैं। नेक्स्ट है ओजोन क्षरण का मुख्य कारण क्या है? तो सी एफ सी है आपका, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। एक पारिस्थितिक तंत्र के संदर्भ में कौन से कथन सही नहीं है? तो ये आपका रॉन्ग है। It is a close system, यही एक समृद्ध तंत्र है।
नेक्स्ट है, अम्ल वर्षा में जल के अतिरिक्त जो रासायनिक यौगिक होते हैं वो कौन सा है? तो इसमें नाइट्रिक अम्ल और सल्फ्यूरिक अम्ल। निम्न से कौन सा सांस्कृतिक मानचित्र का उदाहरण नहीं है? तो ये उच्चावच, क्योंकि ये हमारा प्राकृतिक मानचित्र होता है। भूमि पर एक दूरी तीन फरलांग, क्योंकि एक मील में आठ फरलांग होते हैं। सेवेंटी नाइन गज आपके दो फीट सात इंच मापी गई है तो किसके समतुल्य होगी? तो ये आपका वन अनुपात आपका one ratio twenty six thousand six hundred thirty five, एक अनुपात छब्बीस हज़ार छः सौ पैंतीस होगी। नेक्स्ट है, प्रतिनिधि भिन्न एक अनुपात दो लाख तिरपन हज़ार चार सौ चालीस का निम्न से कौन सा सही रूपांतरण नहीं है? Which following is not correct conversion into statement scale one into इतना। ये आपका एक इंच बराबर चार मील, ये सही है। जो इसका सही रूपांतरण है वो आपका नहीं होगा। एक इंच बराबर इक्कीस हज़ार एक सौ बीस, ये आपका सही हो जाएगा सी। असत्य कथन को पहचानें। उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में प्रत्येक अक्षांश समांतरों की संख्या नब्बे होती है, ये आपका रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट है असत कथन को पहचानें। तो देशांतरीय यामोत्तर वृत्ताकार होते हैं जो ध्रुवों पर एक बिंदु पर मिलते हैं। लॉक्सोड्रम इनमें से कोई नहीं है क्योंकि ये आपका मर्केटर प्रक्षेप पर होता है। कथन तो यथाकृति प्रक्षेप के संदर्भ में सही है। ये प्रक्षेप में विभिन्न क्षेत्रों की आकृति को सही सही चित्रित करता है और क्षेत्र की शुद्धता की उपेक्षा करता है। कथन जो समक्षेत्र बेलनाकार प्रक्षेप के संदर्भ में सही नहीं है वह है ये मापनी केवल 45 डिग्री अक्षांश के समांतर के पास सही होती है, जबकि ये आपका किसके संदर्भ में सही है? गॉल प्रक्षेप के संदर्भ में। भारत में तैयार किए जाने वाले स्थलाकृतिक मानचित्रों की संख्या कितनी है? चार है। वैसे एक अनुपात पच्चीस हज़ार वाले जो मानचित्र हैं अब बंद हो गया है, तो अब देखते हैं Rpsc क्या मानती है, तीन मानती है या चार। आइसोहेल समान सूर्य प्रकाश के सं को ज्ञात करते हैं।
वर्णमात्री और सम्मांतरी सम्मान रेखा मानचित्रों में आधारभूत अंतर क्या है कि वर्णमांतरीय मानचित्र में प्रशासनिक सीमाओं को आधार बनाया जाता है, जबकि सम्मान रेखा मानचित्र में प्राकृतिक इकाइयों को आधार बनाया जाता है। निम्न से तीन प्रकार के मानचित्र के लिए सबसे बड़ी मापनी से शुरू होते हुए अवरोही क्रम में आधार अनुक्रम कीजिए। तो ये है सबसे पहले कैडेस्ट्रल मैप है, मान भू संपत्ति मानचित्र, स्थलाकृतिक मानचित्र, एटलस मानचित्र। एक क्लाइमोग्राफ मासिक और आंकड़ों की सहायता से बनाया जाता है, तो सापेक्ष आर्द्रता और आर्द्र बल्ब तापमान अर्थात बी और सी। निम्न से किस मानचित्र प्रक्षेप पर ध्रुव को नहीं देखा जाता है? तो मर्केटर प्रक्षेप। स्टैंडी गियर विधि में प्रयोग किया जाता है तो नगरीय जनसंख्या को गोलों के द्वारा, स्फीयर के द्वारा और ग्रामीण जनसंख्या को बिंदुओं के द्वारा। सुदूर संवेदन तकनीक रिमोट सेंसिंग में प्रयुक्त वह उपकरण जो विद्युत चुम्बकीय विकिरण ऊर्जा को एकत्रित कर उन्हें संकेतकों में बदलकर उपयुक्त आकारों में प्रस्तुत करते हैं, जिनसे अन्वेषण लक्षणों के विषय में सूचना प्राप्त करते हैं, वो संवेदक कहलाते हैं, सेंसर। नेक्स्ट है संख्याक्षर जीआईएस किसके समतुल्य होता है? तो ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, तो इसमें कोई नहीं है। तो नेक्स्ट है जीआईएस के महत्वपूर्ण घटक कौन कौन से हैं? तो प्रोसेस आपकी प्रक्रिया होती है, प्रोसीजर आपका, डेटा आंकड़े होते हैं, सॉफ्टवेयर होता है और पीपल होते हैं, लेकिन जनसंख्या नहीं होती है। नेक्स्ट है संकेत दिए गए में दृश्यभूमि प्रतिरूप लैंडस्केप मॉडल को सही सही निरूपित करता है, तो इसमें से डीईएम और डीटीएम अर्थात ए और डी सही है। निम्न से जीआईएस एक प्रक्रिया है इमेज प्रदर्शन की। व्यापक रूप से सक्रिय रिमोट सेंसिंग तंत्र में शामिल हैं, तो इसमें है राडार, रेडार और सोनार तीनों हैं। एक रिमोट सेंसिंग डिटेक्टर की संवेदनशीलता जो उसकी सिग्नल सामर्थ्य को धरातल से परावर्तित या उत्सर्जित विकिरण प्रवाह के अनुसार विभेदित करती है, उसे हम स्थानिक विभेदन के रूप में जानते हैं। यदि किसी इमेज का रेडियोमेट्रिक विभेदन छः बिट का है तो धूसर मान की वैल्यू क्या होगी? ये मैंने देखा नहीं है। भूभाग के लक्षणों को सुदूर संवेदन अधिकांश किस पर आधारित है? तो भूभागीय लक्षणों के उत्सर्ग उत्सर्जकता गुणधर्म पर। दृश्य प्रकाश का तरंग दैर्ध्य होता है तो पॉइंट फोर से पॉइंट सेवन माइक्रोमीटर। निम्न से कौन एक जीआईएस सॉफ्टवेयर नहीं है?
जीआईएस की रचना स्थानिक आंकड़ों को मैनिपुलेट करने के लिए की गई है। इनमें से कौन सा स्थानिक तत्व नहीं है? तो ये है एक ला, लाक्षणिक डाटा सेल। इनमें से कौन सी सुदूर संवेदन संवेदन तकनीक के उपग्रहों द्वारा प्रयोग की जाती है? तो ये है आपका थर्मल इंफ्रारेड। निम्न से एक रास्टर फॉर्मेट नहीं है तो ये एक एसवीजी एक वेक्टर फॉर्मेट है। जब वायुमंडलीय कणों का व्यास विकिरण तरंग दैर्ध्य के बराबर होता है तो उसे रिले प्रकीर्णन कहते हैं, रिले स्कैटरिंग आप कहलाता है। निम्न से इटली के एक सांख्यिकीविद द्वारा आय के वितरण मापन हेतु विकसित की गई वो गिनी गुणांक विधि है। कार्ल पियर्सन का सहसंबंध गुणांक के नाम से जाना जाता है तो इसे गुण आघूर्ण सहसंबंध गुणांक। निम्न से वह कथन जो सही नहीं है, देखिए ये आपका सही है, समांतर माध्य से मदों के विचलन का योग सदा शून्य होता है, समांतर माध्य चरम मूल्यों द्वारा प्रभावित होता है, समांतर माध्य का परिकलन सभी प्रेक्षणों पर आधारित होता है, ये आपका सही नहीं है। निम्न से वह कथन जो सही नहीं है वह है पूर्ण समरूप वितरण का माध्य माध्य का समान होता है। सांख्यिकी में प्रक्षेपण दर्शाता है वो है वितरण मूल्यों का मान वितरण के औसत मान से कितना भिन्न है। माध्य माध्य का बहुलक के मध्य संबंध ये आपका पहला है, माध्य माइनस बहुलक is equal to three bracket माध्य मान माध्य का। निम्न से परिक्षेपण का सापेक्षिक माप है तो विचलन गुणांक है, कोफिशिएंट वेरिएशन है। इनमें से कौन सा एक केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं है तो माध्य विचलन है, बाकी सारे हैं। संचयी आवृत्ति वितरण का आलेख ओजाइव कहलाता है। इनमें से किस ग्राफ में समान वितरण रेखा दिखाई जाती है तो वो लॉरेंज कर्व है। सहसंबंध गुणांक में कौन सा सुमेलित नहीं है तो वो आपका जो सहसंबंध का मान है वो जीरो से लेकर के एक के मध्य में होता है, जीरो से लेकर के प्लस एक प्लस माइनस एक तक। इनमें से विचलन माध्य रीति नहीं है तो मानक विचलन। अपवर्जी विधि जिसमें अपर लिमिट और लोअर लिमिट दोनों समान होती हैं तो इसमें ए और सी अर्थात ए और सी ये सही है। निकटतम पड़ोसी सूचकांक जो आपका नियरेस्ट नेबर एनालिसिस है, क्योंकि इसमें मान है जीरो से लेकर के टू पॉइंट वन फाइव तक होता है, ये नहीं है। निम्न से कौन सी तुलनात्मक स्केलिंग तकनीक नहीं है तो वो आपकी बर्वल फ्रीक्वेंसी स्केल है। निम्न से कौन सी प्रतिशत प्रणाली संभाव्यता पर आधारित है तो वो स्तरवार प्रतिबद्ध है, स्ट्रेटिफाइड इसकी आपका सैंपलिंग है।
नेक्स्ट है, एक अनुसंधानकर्ता किसी ग्रामीण क्षेत्र में एक उत्पाद विशेष की संभावनाओं के अध्ययन हेतु इच्छुक है। इस अध्ययन हेतु किस उपकरण को वरीयता देनी चाहिए? तो वो वैसे साक्षात्कार है, अनुसूची है, लेकिन इसमें से कौन सा Rpsc मानती है? मेरा मानना है कि साक्षात्कार इसमें सही होगा। शोध का मुख्य ध्येय क्या है? तो नए तथ्यों की खोज करना अथवा ज्ञात तथ्यों की ताज़ा करना। नमूना लेने में गलती निम्न से किसके साथ घटती जाती है? तो नमूने के आकार में जब वृद्धि करते हैं तो उसकी क्या होती है? कमी होती है। शोध नैतिकता में किसे शामिल नहीं करते हैं? ईमानदारी शामिल होती है, न्यायनिष्ठता शामिल होती है, वस्तुनिष्ठता शामिल होती है, व्यक्ति फर्कता है वो शामिल नहीं होती है। निम्न से किस प्रकार के अनुसंधान के सारांश निष्कर्षों को अन्य स्थितियों में सामान्यीकृत नहीं किया जा सकता है? और वो है कारणात्मक तुलनात्मक अनुसंधान। नेक्स्ट है, शोध समस्या के चयन में निम्न से किसके दृष्टिगत नहीं रखा जाता है? तो वो मूल्यांकन। निम्न से प्राथमिक आंकड़े संग्रहित करने की विधि नहीं है, ये पर्यवेक्षण है, प्रश्नावली है, साक्षात्कार है, लेकिन व्यक्तिगत प्रलेख या जनसंख्या जनगणना नहीं है। और सैद्धांतिक ढांचे का क्या नाम है जिसके अंतर्गत शोध संचालित किया जाता है? वो है रिसर्च डिजाइन, शोध अभिशैल। नेक्स्ट है, निम्न से कौन सा एक आंकड़े संकलित करने का तरीका नहीं है? तो शोध प्रश्न। एक शोध रिपोर्ट में किसका प्रस्तुतिकरण किया जाता है? तो आपका शोध प्रक्रिया का। अगर समष्टि समरूपता नहीं रखता है तो किस प्रतिजन विधि का उपयोग किया जाता है? तो स्तरबद्ध का। प्लेजियरिज्म में शामिल है, सभी शामिल हैं, बिना संदर्भ दिए दूसरे के काम की नकल करना, अपने स्वयं के काम की नकल न करना, स्वयं के नाम से किसी दूसरे काम को प्रकाशित करना, दूसरे पत्र पत्रिकाओं में अपने पूर्व में प्रकाशित काम को पुनः प्रकाशित करवाना। उदाहरण शैली नहीं है। नेक्स्ट है, निम्न से कौन सी बहुचर विश्लेषण विधि है? तो साधारण सहसंबंध। भूगोल शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग ये आपका इराटोस्थनीज ने किया। निम्न से भूगणित का प्रतिपादक इराटोस्थनीज थे। पृथ्वी की उत्पत्ति समय वायुराशि परिकल्पना करने वाले जो कांट हैं वो कहाँ के थे? तो जर्मनी के थे। भूगोल को सर्वप्रथम सामान्य और विशिष्ट के रूप में विभाजित करने वाले बार्नियस थे। भूगोल में वह दृष्टिकोण जो कहता है कि कर्म संज्ञानात्मक प्रक्रिया से प्रेरित होते हैं वो व्यवहारवाद कहलाता है। इनमें से कौन सा यूनानी भूगोलवेत्ता नहीं है? तो वो आपके टालमी है।
भूगोल में एक स्मरणीय लेखन कार्य जो अल्माजेस्ट के नाम से जाना जाता है, टालेमी ने लिखा था। किताब अल हिंद के लेखक अल बरूनी है। निम्न से कौन निश्चयवादी नहीं थे? देखिए हम्बोल्ट थे, रिटर थे, डेमोलिन्स थे, लेकिन विडाल डी ब्लास संभववादी थे। ब्रिटेन एंड the British सी नाम की पुस्तक के लेखक हैं हेलफोर्ड जे मैकिंडर थे। सिविलाइजेशन एंड क्लाइमेट के लेखक एल्सवर्थ हंटिंगटन। स्थानिक संगठन की संकल्पना है वो जर्मन स्कूल से है। किस मध्ययुगीन भूगोलवेत्ता ने टालमी के कार्य को व्यापक सुधार किया? तो ये अल इदरीसी थे। इनमें से कौन आधुनिक भूगोल के पिता के नाम से जाने जाते हैं? तो हम्बोल्ट हैं। इनमें से कौन संभववाद को निरूपित करता है? तो ब्लास, ब्रून्स और सावर है। सावर वह सिद्धांत जिसमें प्राकृतिक पर्यावरण का मानव के ऊपर प्रभाव को सर्वोपरि माना गया है तो वो नियतिवाद है। निम्न से किसी आधुनिक मानव भूगोल के संस्थापक के रूप में जाना जाता है तो फ्रेडरिक रेटजेल है। कौन कहाँ कैसे प्राप्त करता है अध्ययन कल्याणपरक भूगोल के अंतर्गत है वो आपका किया जाता है। कोई अनिवार्यता नहीं है, प्रत्येक स्थान पर संभावना है, इस कथन का श्रेय फैब्रे को है। निम्न से पौराणिक द्वीपों में कौन सा एक ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से संबंधित है? वो शक द्वीप है। निम्न से बीसवीं शताब्दी का सबसे बड़ा जो ज्वालामुखी उद्भेदन हुआ वो आपका नोराप्टा में हुआ। निम्न से कौन सा कथन वेगनर द्वारा प्रस्तुत प्रमाण नहीं है? देखिएगा जिक्साफिट है आपका, पुराजीवास में आपके प्रमाण है। ये और ये इन दोनों में जैसे हम बात करते हैं लेमिंग जीवों का विलुप्त होना, एक्सटेंशन आपका एक्सटेंशन ऑफ लेमिंग्स, क्योंकि वहाँ विलुप्त नहीं होते हैं, वो जाकर के अटलांटिक महासागर जाकर के डूबते हैं। पुरा जलवायु प्रमाण भी आपका नहीं है, तो इनमें दोनों में से कोई सा माना जाएगा। वैसे ज़्यादा संभावना है वो आपका पूरा जलवायु प्रमाण है। छोटी प्लेट कैरोलिना प्लेट के बीच स्थित है तो वो फिलीपींस और इंडियन प्लेट के मध्य है। निम्न से असत कथन छांटें। ये है फर्स्ट, भूकंप उत्पन्न कारक ऊर्जा प्राय भ्रंश किनारे ही निकलती है, बाकी सारे सही हैं। निम्न से किसकी गति न्यूनतम है? तो वो आर्कटिक कटर की है। अपसारी प्लेट का उदाहरण नहीं है, प्रशांत महासागरीय प्लेट और फिलीपींस प्लेट के बीच की सीमा। निम्न से असत्य कथन है, एस तरंगें ध्वनि तरंगों के समान होती हैं। अपसलकन मुख्यतः भौतिक अपक्षय का एक प्रकार है। निम्न से कौन सा नवीन बलित पर्वत का उदाहरण नहीं है? तो वो है आपका अपलेशियन। भ्रंशोत पर्वत बाष्पित पर्वत है। ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण नहीं है, देखो किलिमंजारो है, फिली आपका फिजियामा है, मियान है, लेकिन माउंट सियरा नेवादा नहीं है।
जाम्बिया और जिम्बाब्वे के मध्य में है विक्टोरिया जलप्रपात है। निम्न से कौन सी कटिबंधीय मृदा का उदाहरण नहीं है? तो वो जलोढ़ मृदा है। घाटी रंध भूमिगत जल के द्वारा बनने वाली स्थलाकृति है। सड़क के नाम से C W N C W M लिखा हुआ है, लेकिन सी डब्ल्यू एन इसका सही आंसर है, ये सही होगा। उच्च अक्षांशों में गहरी हिमनद करते हैं जिनसे समुद्री जल भर जाता है, उसे फ्योर्ड कहा जाता है। हिमानी नियंत्रण सिद्धांत है वो डेली महोदय ने दिया था। पृथ्वी की ऊपरी कोर और निचली कोर के मध्य में है लेहमैन असम्यता है। तटीय प्रवाह द्वारा खुले जल द्वारा या खाड़ी में बनाए जाने वाला सकरा उंगली नुमा बालू का तटबंध जिसका एक सिरा मुख्य भूमि से जुड़ा होता है वो स्पिट कहलाता है। सीप के कथन में सही है, सीप केवल एक भुजा वाले बालू का स्तूप है।